वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके मेल आइकन में आल को प्रेस कर दीजिए नमस्कार, ट्रेंस एंट्रेवल में आपका बहुत बहुत स्वागत है सामने जो आप देख रहे हैं ये है मलहौर का यार्ड और डाली गंच मलहौर जो हमारा दोहरी करण का कार है वो अब रफतार पकड़ रहा है और नए डियारेम आने के बाद जबसे आदिति कुमार जी ने चार्ज संभाला है लखनो मंडल के डियारेम का तो उसके बाद से डाली गंच मलहौर का जो हमारा 12 किलो मीटर का पैकेज है एनियार जोन लखनो मंडल का इसमें जो कार चल रहे हैं उसमें निश्चित रूप से रफतार अब देखने को मिल रही है यहाँ पर आप देख सकते हैं आगे लिम्टेड हाइट सब्वे यहाँ पर तयार किया गया था जिसका पूर्व में हमने कवरेच आपको दिखाया है लेबर लगी हुई है और फिलाल मलहौर स्टेशन पर लूप लाइन्स जो हमारी ट्रैक्स प्लैटफॉर्म नंबर एक और दू पर डाले जाएंगे उसका कारे चल रहा है ओएची को उपर क्रॉस बार्स में जो ड्रॉप आम्स में ब्रैकेट्स लगाए गए उल्डर्स तार को उस पर शिफ्ट कर दिया गया है वो हम अभी आपको वीडियो में आगे दिखाएंगे ये वीडियो फेजा है अभिनंदन अवस्थी ने और साथ में उनके जो मित्र हैं सुधानशू मिश्रा और अभिशेक दूबे उन्होंने भी क्लिप्स भेजी है इसमें तो यहाँ पर ट्रैक को अभी कंप्लीट किया जाएगा जो हमारा मलहौर से आगे डबल लाइन चलेगी गोमती नगर स्टेशन की दिशा में वो ट्रैक अभी इनकंप्लीट है उसको एक्चुली में यहाँ पर जब मेगा ब्लॉक लिया जाएगा तो जोड़ा जाएगा क्योंकि कैची इसमें बनाई जाएगी कैची डाल जाएगी पॉइंट्स आगे ठोकर लाइन आप देख रहे हैं जो यार्ड की हमारी लाइन है ट्रैक्स वो कंप्लीट है लेकिन मलहौर यार्ड का अभी फाइदा नहीं मिल पा रहा है रेलवे को यहाँ पर अभी ट्रेंस पार्क नहीं हो पा रही है काफी स्पेस हैं यहाँ अब यहाँ पर जो एक्स्ट्रा मिट्टी थी वो हटाई जा रही है उसको शिफ्ट किया जा रहा है मिट्टी को यहाँ से डंपर में और इधर आप देख सकते हैं प्लैट्फॉर्म नंबर एक हो जाएगा काफी सारा यहाँ पर मैटीरियल कंस्ट्रक्शन का धेर है क्योंक सिफ्ट की जा रही है जगहे बनाई जा रही है देखे भर रहे हैं डंपर में तंपर में और यह मिट्टी जब शिफ्ट हो जाएगी यहां से हटा दी जाएगी उसके बाद कॉंक्रीट की यहाँ पर रिटेनिंग वाल जैसी दे करके दोनों साइड में रस्ता दिया से ये लेवल क्रॉसिंग बंद हो जाएगी उपर यहाँ पर लेवल क्रॉसिंग के ऊपर चार ट्रेक्स आ जाएगे सब्वे के ऊपर से और ये प्लैटफॉर्म नंबर एक पर हम पहुंच गएं मलहुर स्टिशन जो है घुमावदार है इसके जो प्लैटफॉर्म हैं तो यहाँ पर अब आप देख सकते हैं प्रैक बिछाने का काम तेजी के साथ शुरू किया जा रहा है और ये जो बूम वगएरा भी आ रहे हैं ये निकाल दिये जाएंगे यहाँ से क्योंकि यह लेवल क्रॉसिंग किया जाएगा जिससे की गोमती नगर स्टेशन से और आगे जो बाच्चनगर की दिशा में यहाँ से ट्रेंस जाएंगी वो ऑपरेट की जाएंगी और इस दिशा में बाराबंकी junction की दिशा में जो train जाएंगी वो operate होंगी तो यहाँ पर जो OHE के जो mast है अब यह जो mast आ रहा है यह भी हटा दिया जाएगा आगे की हटा दिये गए हैं और जो wiring है वो crossbars के उपर जो हमारे नए brackets में देखे लगा दिये गए हैं हम आपको भी नजदीक से दिखाते हैं उसमें wiring shift कर दी गई है फिलार track को यहाँ पर बिछाने का काम भी तेजी से किया जा रहा है और देखे किस प्रकार से यहाँ आसपास तेजी से कारे चल रहे हैं मशीने लगी हुई है यह limited height subway के उपर से खड़े हो करके इनको लगा दिया गया है अभी एक track दो tracks इसके उपर और आएंगे जो हमारी loop lines हैं वो इसी concrete के box के उपर से आगे यहाँ पर निकलेंगी तो यह आप देख सकते हैं किस प्रकार से यहाँ पर भी filling की जाएगी और मिटे की और यह सब्वे का जो रास्ता है फिर नीचे से तयार हो जाएगा labor काफी लगी हुई है मलहौर station पर जैसा आप देख सकते हैं कारियों में अब रफतार आ गई है तो काम तेजी से चल रहा है मलहौर station के उपर loop lines को डाले जाने का काम जो है वो रफतार पकड़ रहा है और यहां पर भी आप देखे कुछ नीव ऐसी बनाई जा रही है मुझे लगता है जो platform में थोड़ा extend होगा यहां आगे तक आएगा हलाकि पीछे boundary भी नहीं बनी है तो अगर extend होता है थोड़ा और आगे तक तो पता पकड़ रहा है सामने आप देख सकते है FOB का जो structure है वो तेजी के साथ खड़ा होना शुरू हो गया है और यहां पर भी यह जो रास्ता भी बीच में एक छोटा सा cabin आता है जिसे कि हमारे NR side रस्ता आ जाता है यह FOB मुझे लगता है जब बंद जाएगा उसके बाद यह बंद कर दिया जाएगा रास्ता उसका structure देखी तैयार होना शुरू हो गया है FOB का तो कारियों में धीरे धीरे रफतार आ रही है और जो हमारा OECC का काम है वो सारा अब crossbars पे उपर shift हो रहा है wiring ताकि नीचे दोनों ही दिशाओं में जो मास्ट आ रहे थे बीच में जहाँ पर हमारी loop lines डाली जानी है उनको हटा दिया जाएगा मास्ट को जिसके बाद track डालने का काम रफतार पकड़ेगा rails आ गई है रखी हुई है तो टोटल चार tracks यहाँ पर मलहौर में हो जाएंगे N.E.R. साइट दो run through lines हो जाएंगी दो loop lines हो जाएंगी platform नमबर एक और दो पर और मलहौर से आगे 12 बंकी जंक्षन की दिशा में भी जो गौर की साइट भी वहाँ पर भी rail bet को तयार किया जा रहा है जगह बनाई जा रही है क्योंकि वहाँ पर भी number of tracks और बढ़ाए जाएंगे जो actual blueprint है हम कह सकते हैं जो वास्तों में आगे भविश में होगा कारी वो यह है कि मलहौर से 12 बंकी जंक्षन तक total 4 tracks किये जाएंगे यह योजना थी railway की काफी समय से जिस पर अब धीमे धीमे मुझे लगता है अमल होना शुरू हो गया है और उस पर कार अब धीरे धीरे third line उसके बाद four track वो आगे बढ़ेगा 12 बंकी जंक्षन की दिशा में मलहौर से क्योंकि आगे फिर जैसा आप जानते हैं अब 12 बंकी अयोधिया वाला काम भी बहुत रफतार से चल रहा है और जैसे जैसे speed कारियों की वहाँ पर बढ़ेगी दबाव बढ़ेगा, लोड बढ़ेगा, traffic तो फिर मलहौर से 12 बंकी जंक्षन तक total 4 tracks फिर भविश में वो हो जाएंगे तो उसमें भी number of tracks धीरे धीरे करके बढ़ेंगे उसके लिए भी हम आपको जल्दी ही कोशिश करेंगे एक detailed update देने की कि अभी वहाँ पर किस प्रकार से मलहौर के आगे tracks को बढ़ाया जाएगा अभी शायद पहले तीसरी rail land डाली जाएगी जैसा सुन रहे हैं थर्ड track पड़ेगा और उसके बाद फिर चौथे track की बारी आएगी वहाँ पर भी चाठ tracks किये जाएंगे total ये तो पता है लेकिन उसमें अभी समय लगेगा मलहौर से 12 बंकी चाठ tracks होने हैं ये proposed railway के plans में चीज है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जेसी भी मशीन लगी हुई है साफ सफाई चल रही उपर आप देख सकते हैं brackets लग गए हैं और गोरगपुर Intercity आ गई उसका arrival हो रहा है यहाँ पर मलहौर में तो यहाँ पर आप देख सकते हैं किस प्रकार से मलहौर स्टेशन पर आप कारियों ने रफ्तार पकड़ लिया तो दो अलग-अलग एंगल से हम आपको जो दिखा रहे हैं गोरगपुर Intercity के हमारे जो आ रही है मलहौर स्टेशन पर मलहौर से बाराबंकी जंक्षन के दिशा में ट्रेक्स को बढ़ाया जाना बहुत जरूरी है और मुझे लगता है कि कम से कम एक ट्रेक यहाँ से अभी जब थर्ड लाइन हमारी तयार हो तो एक ट्रेक डेडिकेटेड एनियार को दे देना चाहिए अपनी ट्रेंस को निकालने के लिए क्योंकि यहाँ पर आगे जो सेक्षन है मारा मलहौर से बाराबंकी का वो उत्तर रेलवे में आता है एनार जोन में आ जाता है लखनौ मंडल में तो यहाँ पर अक्सर ट्रें को रुखना पड़ जाता है इसके कारण सिगनल नहीं होता यहाँ पर क्लियरंस के लिए तो इस एंगल से यहाँ पर आप देखिए जो हमारे नए यहाँ पर ड्रॉपांस में ब्रैकेट्स और वाइरिंग यहाँ पर जो कर दी गई है उससे अब देखे ट्रें संचालित हो रही है यह जो बीच में मास्ट अभी आप सामने आप देख रहे हैं पहले इस पर वाइरिंग थी यह हट जाएगा इसको काट दिया जाएगा यहाँ से ताकि फिर यहाँ पर लूप लाइन हमारी डाली जा सके एक नंबर प्लैटफॉर्म की ट्रेक यहाँ पर आगे डाला जा सके इसके लिए यह मास्ट हट जाएगा और वाइरिंग आप देख सकते हैं उपर अब इस तरफ के जो वैची मास्ट हैं वो हट गए हैं उनको हटा दिया गया है अब क्रॉस बार्स में जो हमारी वाइरिंग देखी हो रही उपर से वैची शिफ्ट कर दे गई है उससे ट्रेन अब संचालित की जा रही है निकल रही है धीरे धीरे तो यह था एक छोटा सा अपडेट मलहौर से उमीद है आपको पसंद आया होगा